प्रधान मंत्री जी से आगरह है कि आप इस सुवावसर पर अपने अभिभाशन से हम सभी को प्रितार्थ करें नमस्कार केंद्रिय मंत्री मंदल के मेरे सभी सहयोगी गण अलग-अलग राज्यों के राजपार्शरी मुख्यमंत्री गण देश विदेश से जुड़े राजमाताब विजया राजे सिंधिया जी के प्रसंसक एवं परिवार के सदस्या उनके सनेही और मेरे प्रिये भाईयों और भेहनों कि आज यहां इस कारकम में आने से पहले मैं विजराजी की ये जिवनी को जड़ा खंगाल रहा था कुछ पन्नों पर मेरी नेजर गई उसमें एक प्रसंग है एकता यात्रा का जिसमें उन्होंने मेरा परिचे गुजरात के युवा नेता नरेंद्र मोधी के तौर पर करवाया है आज इतने वर्षों बात उनका वही नरेंद्रा देश का प्रधान सेवक बनकर उनकी अनेक स्मृत्यों के साथ आज आपके सामने हैं आपको पता होगा जब कन्या कुमारी से कश्मीर एक यात्रा का प्रारंभ हुआ था डॉक्टर मुल्डी महनर जोसी जी के नेत्रूत में और मैं व्यवस्था देखता था राज माता जी उस कारकम के लिए कन्या कुमारी आई थी और बाद में जब हम स्री नगर जा रहे थे तो जम्मू में बिदाई देने भी आई थी और उन्होंने लगातार हमारा होसला बुलंद किया था तब हमारा सपना था लाल चौक में तरंगा चान जन्ना फेराना हमारा मक्सद था धारा 370 से मुक्ति मिल जाए राज माता जी ने उस यात्रा को विजाई दी थी जो सपना था वो पूरा हो गया आज जब मैं पुस्तक में और भी चीज़े देख रहा था पुस्तक में एक जगह उन्होंने लिखा है एक दिन ये शरीर यहीं रह जाएगा आत्मा जहां से आई है वहीं चली जाएगी सुन्य से सुन्य में स्मृतियां रह जाएगी अपनी इन स्मृतियों को मैं उनके लिए छोड़ जाऊंगी जिन से मेरा सरोकार रहा है जिनकी मैं सरोकार रही हूँ आज राज माता जी जहां भी है हम सब को देख रही है हमें आशिरवाद दे रही है हम सभी लोग जिनका उनसे सरोकार रहा है जिनकी वो सरोकार रही है वो यहां इस विशेश कारकम में कुछ लोग पहुँच भी पाए है और मोजूद भी है और देश के अनेक भागों में कौने कौने में आज यह अवसर वर्चुली मनाया जा रहा है हम मैंसे कई लोगों को उनसे बहुत करीबी से जुड़ने का उनकी सेवा उनके वातसल को अनुभो करने का सौभागी मिला है आज उनके परिवार के उनके निकट समंदी इस कारकम में हैं लेकिन उनके लिए हम सब हर देश वासी उनका परिवार ही था राज माता जी कहती भी थी मैं एक पुत्र की नहीं मैं तो सहस्त्रों पुत्रों की माँ हूं उनके प्रेम में आकंठ डूबी रहती हूं हम सब उनके पुत्र पुत्रिया ही हैं उनका परिवारी हैं और इसलिए यह मेरा बड़ा बहुत बड़ा सौभाग है करने काल कि मुझे राजमाताभ विज्ञाराहसि इंदिहाजी कि स्मृति में जॉप्य के विशेस मारक्सिक्के की भी-मोचन करने का ऐसर मिला खाला कि मैं खुद को आज बंधा हुआ मैसुस कर रहा हूँ बहुत बंदा हुआ मैसुस कर रहा हूँ क्योंकि मैं जानता हूँ कि अगर कोरोना महामारी नहीं होती तो आज इस कारकम का स्फरूप कितना बड़ा कितना भव्य होता लेकिन यह बाग मैं जुरूर मांता हूँ जीतना मेरा राजमाता सहाब के साथ संपर रहा है कारकम भव्य तो नहीं कर पा रहे हैं लेकिन एक कार्यकम दिव्य जरूर है उसमें दिव्यता है साथियों पिछली शताब्दी में भारत को दिशा देने वाले कुछ एक व्यक्तित्वों में राजमाता विजया रजे सिंधिया भी शामिल थी राजमाता जी केवल वात्सल्ने मूर्ती ही नहीं थी वो एक निरनायक नेता थी और कुशल प्रशासक भी थी स्वतंत्रता अंदोलन से लेकर आजहादी के इतने दशकों तक भारती राजनेती के हर एहम पड़ाव की वो साक्षी रही आजहादी से पहले विदेशी वस्त्रों की हुली जनाने से लेकर आपातकाव और राम मंदिर अंदोलन तक राजमाता के अनुभवों का व्यापक विस्तार रहा है हम सभी जो उनसे जुड़े रहे हैं जो उनके करीबी रहे हैं वो उन्हें भली भाती जानते हैं उनसे जुड़ी बातों को अच्छी तरह जानते हैं लेकिन ये भी बहुत जरूरी है कि राजमाता की जीवन यात्रा को उनके जीवन संदेश को देश की आज की पीड़ी भी जाने उनसे प्रेणा ले उनसे सीखें इसलिए उनके बारे में उनके अनुभवों को बारे में बार बात बात करना आवशक है कुछ दिन पहले मन की बात कारकम में मैंने बहुत विस्तार से उनके स्नेह पर चर्चा की थी बीवा से पहले राज माता जी किसी राज परिवार से नहीं थी एक सामार्ने परिवार से थी लेकिन बीवा के बार उन्होंने सबको अपना भी मनाया और ये पाठ भी पढ़ाया कि जन सेवा के लिए राज की अदाईतों के लिए किसी खास परिवार से मैं जन्म लेना ही जरूरी नहीं होता कोई भी साधारण से साधारण व्यक्ति जिनके भीतर योग्यता है पतिभा है कि देश सेवा की भावना है वो इस लोग तंत्र में सत्ता को भी सेवा का माध्यम बना सकता है अब कल्पना कीजिए सत्ता थी संपत्ति थी सामर्थ था लेकिन उन सबसे बढ़कर जो राजमाता की अमानत थी वो थी संसकार सेवा और स्नेह की सरीता यह सोच यादर्ष उनके जीवन के हर कदम पर हम देख सकते हैं इतने बड़े राजगराने की मुख्या के रुप में उनके पास हजारों करमचारी थे भव्य महल थे सभी सुभी धाय थी लेकिनों ने सामान ने मानवी के साथ गाउं गरीब पे साथ जुड़कर जीवन जीयां उनके लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया राज माता ने साबित किया कि जन प्रतिनिदी के लिए राज सत्ता नहीं जन सेवा सबसे महत्वपून है वो एक राज परिवार की महरानी थी राजा साही परंपरा से थी लेकिन उन्होंने संगर्ष लोग तंत्रकी रक्षा के लिए किया जीवन का महतप्ण कालखन जेल में बिताया हापात काल के दोरान उन्होंने जो जो सहा उसके साक्षी हम में से बहुत से लोग रहे हैं इमर्जंसी के ही दोरान तिहाड जेल से उन्होंने अपनी बेटियों को चिठी लिखी थी संभवत है उसा राजे जी वसुंद्रा जी यसोद्रा जी उन्हों सब को यह चिठी याद होगी राज मातारे जो लिखा था उसमें बहुत बड़ी सीख थी उन्होंने लिखा था अपनी भावी पीडियों को सीना तान कर जीने की प्रेणा मिले इस उद्देश से हमें आज की विपदा को तहर्य के साथ जेलना चाहिए राष्ट के भविश के लिए राज माता ने अपना वर्तमान समर्पित कर दिया था देश की भावी पीडि के लिए उन्होंने अपना हर सूक त्याग दिया था राज माता ने पद और प्रतिष्ठा के लिए न जीवन जिया न कभी वो राजनीती का रास्ता चुना ऐसे कई मोके आए जब पद उनके पांस तक सामने से चल करके आये लेकिन उन्होंने उसे विनम्रता के साथ ठुकरा दिया एक बार खुद अटल्यू रिवाजपाई जी और लाल से परेशंग की सेवा करना सुविकार किया अगर राजमाता जी चाहती तो उनके लिए बड़े से बड़े पत्त तक पहुंचना मुश्किल नहीं था लेकिन उन्होंने लोगों के बीच रहकर गांव और गरिब से जुड़े रहकर उनकी सेवा करना पसंद किया साथिवा हम राजमाता की जीवन के हर एक पहलू से हर पल बहुत कुछ सिख सकते हैं उनकी कई ऐसी कहानिया है जीवन की सातत्य पूर्ण घटनाएं हैं जो उनसे जुड़े रहे लोगों को बताते रहे एकता यात्रा का ही एक और किस्सा है जब वो जम्मू में थी तो दो नए कायरकरता भी उनके साथ थे राजमाता दूसरे कायरकरता का कभी कभी नाम भूल जाती थी तो बार बार पहले कायरकरता से पूछती थी कि तुम गोलू हो ना और दूसरे साथी का क्या नाम है वो अपने छोटे से छोटे साथियों को उनके नाम से जानना पहचान पसंद करती थी तो साथ के लोग कहते भी थे कि आप क्यों नाम की इतनी चींदा कि आप पसावार लगा दीजिए लेकिन राज माता उन्हें जवाब देती थी कि मेरे कारकरता मेरी मदद कर रहे हैं और मैं उन्हें पहचानूं तक नहीं ये तो ठीक बात नहीं होगी मुझे लगता है कि सामाजिक जीवन में अगर आप हैं फिर चाहें आप किसी भी दल से किसी भी पार्टी से हो सामान्य से सामान्य कार करता कि प्रती ये सोच ये भाव हम सभी के मन में होना ही चाहिए अभिमान नहीं समान ये राजनीती का मुल मंत्र उन्होंने जी करके दिखाया है साथियों राजमाता उनके जीवन में अध्यात्म का अधिश्ठाम था अध्यात्मिक्ता के साथ उनका जुडाव था साधना उपासना भक्ती उनके अंतर मन में रची बसी थी लेकिन जब वो भगवान की उपासना करती थी तो उनके पूजा मंदीर में एक चित्र भारत माता का भी होता था भारत माता की भी उपासना उनके लिए वहसी ही आस्था का विशह था मुझे एक बार उनसे जुड़ी एक बात कुछ साथियों ने बताई थी और मैं जब उस बात को याद करता हूं मुझे लगता है मैं भी आपको बताओं एक बार वो पार्टी के कारकेम में मत्थुरा गई थी स्वाभाविक था कि वहां राजमाता बांके विहारी जी के दर्सन करने भी गई मंदिर में उन्हों ने बांके विहारी जी से जो कामना की उसका मर्म समझना बहुत आवश्यक है राजमाता ने तब भगवान कर्ष्ण से प्रार्फना करते हुए क्या कहा हम सब के लिए राजमाता के जीवन को समझ लेके लिए बहुत बड़ी काम आने वाली है वो भगवान कर्ष्ण के सामने खड़ी हैं बड़े भक्ती भाव से खड़ी हैं अध्यत्मिक चेतना जग चुकी है और वो भगवान कर्ष्ण के सामने क्या प्राफना करती हो कहती है हे कृष्ण ऐसी बांसुरी वजाओ ऐसी बांसुरी वजाओ कि पूरे भारत के सब नर नारी फिर से जागूरूत हो जाएं आप सोचिए अपने लिए कोई कामना नहीं की जो चाहा देश के लिए चाहा जन जन के लिए चाहा और वो भी चेतना जगाने की बाद की जो कुछ भी किया देश के लिए किया एक जागूत देश एक जागूत देश के नागरी क्या कुछ कर सकते हैं वो ये जानती थी समझती थी आज जब हम राज माता जी का जन्व शताब्दी मना रहे हैं पुनुनता की और हैं तो हमें संतोश है कि भारत के नागरीकों की जागरूती को लेकर उनकी जो कामना थी बांके बिहारी में उनकी जो प्रार्थना थी वो आज लग रहा है कि धरतार धरातार पर चीतना के रूप में अनुबव हो रही है बीतों वर्षों में देश में जो अनेकों परिवर्तनाय है जो अनेकों अभ्यान और योजनाय सफल हुई है उसका आधार ये जन चेतना है जन चागरूती है जन अंदोलन है राज माता जी के आशिरवात से देश आज विकास के पत पर आगे बढ़ रहा है गाउं गरीब दलीत पीडीत शोसीत बवंचीत महिलाएं आज देश की पहली प्रात्मित्ता में है नारी शक्ति के बारे में तो वो विशेश तोर पर कहती थी कि जो हाथ पालने को जुला सकते हैं वो विश्व पर राज भी कर सकते हैं आज भारत की यही नारी शक्ति हर छेत्र में आगे बढ़ रही हैं देश को आगे बढ़ा रही हैं आज भारत की बेटियां फाइटर जेट्स उड़ा रही हैं नेवी में उद्यक उद्यक की भुमिकाओं में अपनी सेवाएं दे रही हैं आज तीन तलाक के घ्लाप कानून बना कर देश ने राज माताजी की उस सोच को नारी शसक्ति करण के उनके प्रयास को और आगे बढ़ाया है देश की एक्ता अखंता के लिए कश्मीर भारत की एक्ता का सपना के लिए उन्होंने जो संगर्ष किया जो प्रयास किया उसका प्रणाम आज हम देख रहे हैं आर्टिकल 370 खत्म करके देश ने उनका बहुत बड़ा सपना पूरा किया और ये भी कितना अद्भूत संयोग है कि राम जन्ब भूमी मंदिर निर्मान के लिए उन्होंने जो संगर्ष किया था